नमस्कार हमें समझना होगा कि सिहत की डैमेंशन्स क्या है सिहत मैच्यर्टी है सिहत उर्जा है सिहत नौलेज है तो आज हम बात करेंगे कि जो मेटिरलिस्टिक लाइफ है जाँ पैसे से बुनी हुई लाइफ है और स्प्रिच्वल एक अध्यात्मिक लाइफ है उसमें क्या फरक है और वो कैसे हमारी सिहत को इफेक्ट करती है हमें उर्जा को तो लेकर चलना ही है उर्जा के बगए सिहत नहीं आ सकती उर्जा है अगनी स्पार्थ उसके साथ जब ये नॉलेज को डेकोरेट कर देती है जब समझधारी को डेकोरेट कर देती है ये अगनी तो हमारे सिहत के उपर चार चांग लग जाते हैं स्पार्थ नॉलेज एंड मोर और इन्फरमेशन नॉलेज मैच्योर्टी प्रिपक्ता ये दो तीन चीज़े हैं जो जीवन के जो हमारा रास्ता है जो सिहत है उसको ठीक रखती है आज हम बात करेंगे कि जो चीज़ें देने की ओर जाती है जो लोग एक मानसिता रखते हैं देने की वो है स्प्रिचुलिजम वो है अध्यात्मिक वाद हमें ध्यान रखना होगा कि जो लोग देने की प्रविर्टी रखते हैं ओरिजिनल प्योर देने की प्रविर्टी वो है स्प्रिचुलिजम जो लेने की प्रविर्टी रखते हैं वो हैं मेटिरिलिस्टिक नो डाउट इनिट ये दो चीज़ें प्रूव कर देंगी कि वो materialistic है वो spiritual है अब हम क्यों बात कर रहे है spiritual की और materialistic की कैसे ये connected है सेहत के साथ ये बहुत गंबीरता से जुड़ा हुआ है हमारी सेहत के साथ जब हमारे trends देने के होते है तो हमारी body के जो मल हैं वो भी देने की और जाते हैं वो बड़ी जल्दी अच्छी तरह निकलते हैं body में से जब हमारी मानसिक्ता लेने वाली होती है तो even हमारे जो मल हैं वो भी नहीं निकल पाते क्योंकि एक-एक cell को आदत है पकड़ के रखने की ना देने की तो हर cell वो ही काम करता है और वो सिहत दूशित हो जाती है और spiritualism जो देने वाले लोग हैं जो देने की मानसिकता रखते हैं उनका हर cell देने की आदत रखता है तो उसमें जो मल हैं वो निकल जाते हैं इन दोनों चीजों को बहुत ध्यान से केंदरित करना होगा समझना होगा कि spiritualism कैसे सेहत को अच्छा करता है लेकिन spiritualism के साथ भी अगनी बहुत जरूरी है कई बार अगनी की कमी हो जाती है स्पार्क की कमी हो जाती है तो सब चीज डिस्टर्ब हो जाती है तो हमने क्या बात की कि जो materialistic trend है वो लेने वाला मान सकता है जो spiritualism है वो देने वाली मान सकता है जो देने वाली मान सकता है इसका ये मतलब नहीं कि उनकी life नहीं है वो सब कुछ earn करते हैं सब कुछ उसी तरह चलते हैं लेकिन उनके भाव उनका मान सकता जो है वो देने वाली होती है कि मैं जितना दे दूँ उतना अच्छा है और एक इंसान है वो भी नॉर्मल लाइफ है लेकिन उसकी लेने वाली है जहां से मुझको मिल जाए वो है तो ये बॉड़ी के सेल्स उसी तरह उपरेट करते हैं तो spiritualism is a winner and the materialistic type of people they lose in health नौ अब हम बात करेंगे एक छोटी सी जैसे walking movie और इस walking movie को मैं जब English में बोलूँगा तो English सीखने वाले देखेंगे कि पहले अब मैंने हिंदी में कैसे बोली है फिर मैंने English में कैसे convert की है ये ऐसा है कि मैंने एक खुले मैदान में एंटर किया मैं वहाँ पे कया मैंने एक बहुत बड़े पेर के पास जाकर उससे बात चीत की मैंने पूछा कि आपका जीवन एक ही जगा पे केंदरित रहकर सालों साल पचास साल साट साल सौ साल कैसा है ये जीवन कि आपको तो एक ही जगा पे रहना पड़ता है तो अब पेड़ ने बोला कि ये अती सुंदर है जीवन मेरा मैं कुदरत से हर वकत खुली हवाओं में एक ही जगा पे बैठा हुआ उससे वारता लाब करता हूँ हर मौसम को लेता हूँ हर हवा को लेता हूँ हर चीज को लेता हूँ कुदरत के साथ जो मेरा संपर्ख है वो इनसान का हो ही नहीं सकता क्योंकि मैं हर वकत बाहर हूँ एक ही जगा पे हूँ और मैं ये पक्षियों को एक घर देता हूँ ये पक्षी जो है ये पहले ये पक्षी आए थे इनोंने पूरा जीवन काठ दिया अब इनके बच्चे भी आते हैं उनको भी पता है कि ये उनका स्थान है ये जीवन है उनका अब वो रहते हैं यहां पर मैं हवाओं से बात करता हूँ मैं बारिश से बात करता हूँ मैं आंधी से बात करता हूँ पर मैं इनको संभाल कर रखता हूँ इनको मैं जीवन देता हूँ बहुत ही सुन्दर है जीवन मेरा मुझे कोई मलाल नहीं कि मैं चल नहीं सकता मैं आ नहीं सकता जा नहीं सकता मेरा तो जीवन धन्य है मैंने तो कभी सोचा भी नहीं यह जो बात आपने कह दी तो ये बात थी कि हमने एक पेड़ से बात की उसकी जीवन गाथा हमने पड़ ली उसके मूँ से सुल ली हमने कि कैसे वो पक्षियों को जीवन देता है कैसे वो कुदर्द से बात करता है कैसे वो हर मौसम से बात करता है कभी सर्दी है, कभी पतजड है कभी कुम्पले निकल रही है नहीं, कभी बारश है, कभी कुछ भी है, वो जीवन में जागर होकर, ओपन होकर, मजे से इस गुदर्श से बात करता है, ये थे उसके भाव, तो अब हम इंग्लिश में बात करेंगे अपनी वीडियो की, जाती है, डब है, टमामत пров트 से बाके येकल जाते हैं, जाती हैग जो करेंगी प discriminator करें, अभी कराव, जाती है, तो जाती है, जाती है, जाती है BACK, गाती है। में तर प्रीमिलिसक्वा इन TVार्वार सिर्फियर्शिज्न अजता से उरह सेवक्षन गला उन् youngest ऑंतर हा जिस्छियर्वेंग है किसृति har ऌसे happiness in getting give me I should get this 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 that is materialistic why I am talking about this in my health channel because both have a different effect or impact on the health when a person is spiritual and has a tendency to give all the cells of the body are in a shape to give and all the the residues of the body get out very nicely very quickly but in the case of a materialistic person all the cells have a tendency to take keep it so those cells don't make out the residues of the body very quickly when our spiritualism is is decorated with the spark agni or that fire inside of our body and with exercises and all that that is very good again so maturity spark with exercises and all that and the spiritual tendencies are very good no doubt spiritual person and the materialist though both earn the things both do efforts both have money but a tendency is something else so a person with a tendency to give is spiritual a person with a tendency to grab or take is a materialistic now I will talk about a walking movie I just talked in Hindi I am going in a big ground open yard place and all that and I am ready to talk to a big tree I talked to that tree oh you are standing at one place for years together is it not difficult how you feel about that then the tree said that he is extremely happy he has in his own life he talks to the nature he talks to the different weathers sometime winter sometime summer sometime the leaves are falling down sometime the leaves are coming and then he gives life to the sparrows to the birds they come over there they stay over there they make their nest they breed their kids and then the kids go away and then those kids know this tree they come back with their families they again make nest and all that I enjoy he said I enjoy the rain the snow every weather very openly and I talk to mother nature very frankly which a human being can't afford to do that so my life is very mature very meaningful and all that I was never having in my mind the question you asked so this was a small talk movie I tell to give the sentiments when you have a spiritual or a giving tendencies like life just like giving in words giving in the shape of money giving in the shape of knowledge everything is a tendency of giving so I try to give in the shape of words in knowledge about the nature about a tree so what we talk today that the life of a spiritual person who has a tendency to give is very good for the health because all the cells make the residues out because of the same tendency with the cells and the it's reverse with the materialistic person okay namaskar and I will be again there in front of you with something fantastic and please talk to your known people about subscribing this channel to empower this channel thanks again